हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं समीर आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल DIGITAL POWER में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IRCTC जो यहाँ पे अभी रेलवे डिपार्टमेंट में काम करती है, उसके द्वारा जारी किया गया एक नोटिफिकेशन जिसमें यहाँ पे 10वीं पास कैंडिडेट के लिए कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट शुरू किया गया है। रिक्रूटमेंट की बात कर ले तो रिक्रूटमेंट जो होने वाला है वो अप्रेंटिसशिप होने वाला है और अधिक जानकारी यहाँ पे हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से जानने वाले हैं। इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, इसमें कोई चार्जेस आपको नहीं लगेगा। इसमें अप्लाई से लेकर सिलेक्शन प्रोसेस तक आप कंप्लीट प्रोसेस आपको मिलने वाला है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले करेंगे गुजारिश की चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आ जाना है वेबसाइट पे। यहाँ पे देख सकते हैं वेबसाइट जो है apprentice India dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डायरेक्ट आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे इस पेज पे आ जाएगा। पद जो होने वाला है वो यहाँ पे computer operator and programming assistant का होगा और जॉब लोकेशन जो होगा आपको न्यू दिल्ली रखा गया है। आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी यहाँ पे लेते हैं। तो स्टेबलाइज यहाँ पे डिटेल्स जो दिया गया है वो यहाँ पे IRCTC यानी Indian railway catering and tourism corporation limited होगा। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं जो आपका स्टेबलाइज टाइप जो होगा वो central government central public centre undertaking का होगा और यहाँ पे स्टेबलाइज 2090 तक इसका है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम देखते हैं कि जॉब लोकेशन तो यहाँ पे आपको दिया गया है एड्रेस की न्यू दिल्ली। और यहाँ पे आपको दिखा दें हम इसके लिए क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि कंप्यूटर जो होगा वो आपको अप्रेंटिसशिप होगा, यानी computer operator and programming assistant के लिए is N A P A S यानी नेशनल स्कॉलरशिप जो होगा वो पोर्टल के लिए आपको रखा जाएगा। ड्यूरेशन जो होगा आपको 15 माह का होगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ट्रेनिंग ब्लॉक का ऑप्शन, यहाँ पे आपको मिलेगा बेसिक ट्रेनिंग ड्यूरेशन और यहाँ पे आपको मिलेगा on the job training duration, यानी जो आपका बेसिक होगा वो आपको 500 घंटा का आपको बेसिक ट्रेनिंग होगा और जो आपका ट्रेनिंग का पीरियड होगा यानी वो आपको होगा and job period training period वो आपको 12 मंथ का होने वाला है। पूरी तरह यहाँ पे एक अप्रेंटिसशिप है, एक कोई परमानेंट वैकेंसी नहीं है। अपॉर्चुनिटी की बात कर ले तो यहाँ पे आपको मैंने बता दिया पद कौन से होंगे। आपको नंबर ऑफ पोस्ट जो होगा 100 पोस्ट के मिलेगा। आपको स्टाइपेंड ट्रेनिंग के दौरान यानी जो आप ज्वाइन कीजिएगा उस समय से आपको लास्ट समय तक 7000 से 9000 तक आपको सैलरी दिया जाएगा। यहाँ पे जेंडर के लिए कोई नहीं रखा गया है, कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ पास होने वाला है। अप्रेंटिसशिप नियम लागू होगा। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अगर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दो ऑप्शन, आपको लॉगिन और रजिस्टर का। फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो आपको रजिस्टर वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको फर्स्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स।
का ऑप्शन, तो स्टूडेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन पे आप आ जाइएगा। यहाँ से अपना देख सकते हैं डिटेल्स फिल करना है, यानी मैं आपको इसको थोड़ा डेस्कटॉप मोड कर दूं, तो डेस्कटॉप मोड कर लीजिएगा। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, यहाँ पे आपका पिता का नाम, उसके बाद यहाँ पे आपको रिलेशन टाइप डालना है कि आप जो ऊपर डाले हैं डिटेल्स वो आपके पिता है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है या फीमेल। उसके बाद यहाँ से आपको मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पे आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर वो भी आप डाल सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी और यहाँ पे कंफर्म ईमेल आईडी आपको फिल करना है और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना है। सेम पासवर्ड आपको नीचे भी डालना है और उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा आपको रजिस्ट्रेशन नंबर। इसको क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। लॉगिन वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको ना ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पे जो पासवर्ड किए थे कि पासवर्ड, उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन करने से पहले फ्रेंड्स आपको अपना ईमेल आईडी ओपन करना है। वो ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन कोड आया होगा, यहाँ पे आपको मिलेगा एक्टिव का ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक करके आप इसको एक्टिवेट कीजिएगा। एक्टिवेट आप कर लीजिएगा, उसके बाद ही आपको आगे प्रोसीड किया जाएगा। बिना एक्टिवेट किए आपको आगे प्रोसीड नहीं किया जाएगा, आप कंफ्यूजन में फंस जाइएगा। यहाँ पे देख सकते हैं यूजर एक्टिवेटर सक्सेसफुल का ऑप्शन आ गया। उसके बाद आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना फोटो डालना है। यहाँ पे अपना फोटो सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एडिट पे आप क्लिक कीजिएगा। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका डिटेल्स आ जाएगा। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे सब डिटेल्स यहाँ पे आपको शो कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट में आपको डालना है, जो सर्टिफिकेट आप टेंथ वाला सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड कीजिएगा। स्क्रॉल कीजिएगा, सबका सब डिटेल्स यहाँ पे आपको मांग फिल रहेगा। मदर्स नेम यहाँ पे आप डालना चाहे तो यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आईडी प्रूफ में आपको डालना होगा कौन सा प्रूफ इसमें आप लगाना चाहते हैं। इसमें अगर आधार कार्ड पैन कार्ड डालना चाहते हैं तो आधार कार्ड पैन कार्ड डालिएगा। जो प्रूफ आपको डालना है यहाँ पे आप आईडी प्रूफ का नंबर डाल दीजिएगा। मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। आधार कार्ड का दिया तो आधार कार्ड को अपलोड करना है। अदर प्रूफ भी है तो यहाँ पे आप उसका नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा स्टेट से है। उसके बाद अगर कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हो तो यहाँ पर अपलोड कीजिएगा, मैंडेटरी नहीं, इसको छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से क्लिक कीजिएगा, अपना कौन सा कैटेगरी में आते हैं कैटेगरी सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे आपको अपना सिटी डालना है, यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस डाल देना है और उसके बाद यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, कौन सा स्टेट से है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे मिलेगा देखने के लिए यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पे अपना एरिया पिन कोड डाल दीजिएगा और यहाँ पे कैंडिडेट का इमेज जो होगा अपलोड करना होगा। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सभी डिटेल्स ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद अब आपको अपडेट वाला ऑप्शन पे यानी क्लिक करना है। बाद नीचे स्क्रॉल करना है, आना है आपको एजुकेशन सेक्शन में। यहाँ पे भी आपको देख सकते हैं मैंने ऐड कर रखा है। यहाँ पे एजुकेशन सेक्शन में आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप अपना सेलेक्ट कीजिएगा कि आपका क्वालिफिकेशन कितना है। क्वालिफिकेशन यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको अपना क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कीजिएगा कि कौन सा भी दे रहे हैं, तो टेंथ पास के लिए दे रहे हैं, टेंथ पास सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे छोड़ दीजिएगा जो मैंडेटरी है। यहाँ पे आपको डालना है इंस्टीट्यूट का नाम, किस इंस्टीट्यूट से पढ़े हैं, आपका जो परसेंटेज यानी कितना मार्क्स आपको आया था और यहाँ पे आपको टोटल मार्क्स कितना था, परसेंटेज कितना था डाल देना है। स्टार्ट डेट कब से किए थे और एंड आपका एग्जाम जो दसवीं में फॉर्म फिलअप किए थे यानी कब स्कूल में ज्वाइन किए थे और कब स्कूल से बाहर हुए थे डालना है। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको डालना है दसवीं दसवीं की जो मार्कशीट है और उसके बाद अपडेट पे क्लिक करना है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका होगा, यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे देख सकते हैं सभी डिटेल्स ऐड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंस पे आना है और प्रेफरेंस पे आपको एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना प्रेफरेंस दीजिएगा कि कौन कौन सा आप प्रेफरेंस दीजिएगा। जैसे जैसे आप प्रेफरेंस देते जाइएगा यहाँ पे आपका जो होगा प्रोफाइल जो होगा वो इंक्रीज होता जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एट्टी परसेंट तक इंक्रीज हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। इसको आपको साठ से सत्तर परसेंट तक यहाँ पे जितना आपका डिटेल्स आप ऐड कीजिएगा उतना ही परसेंट बढ़ता जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल के नीचे यहाँ पे थ्री लाइन जो आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री लाइन। थ्री लाइन पे आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं ये वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको मिलेगा अपॉर्चुनिटी अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटी का ऑप्शन, यहाँ क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको पेज ओपन होगा, मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते हैं पेज ओपन हो चुका है। इसमें आपको देखने है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे फिल्टर पे क्लिक करना है, डेजिग्नेशन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको मिलेगा कोर्स, तो कोर्स में आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे डालिएगा Computer Opretor, कंप्यूटर, तो यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड सब आ जाएंगे। कंप्यूटर उसके बाद जैसे सेलेक्ट कीजिएगा नीचे यहाँ पे देखो देखने को मिलेगा आपको अपॉर्चुनिटी में, यहाँ पे देख सकते हैं friends computer operator and programming assistant IRCTC, यहाँ पे मिलेगा अप्लाई के ऑप्शन, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लोकेशन यहाँ डालना है और यहाँ पे आपको मिलेगा ओके, ओके पे क्लिक कीजिएगा। आप इस पोस्ट के लिए सक्सेसफुल अप्लाई कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आ जाएगा ऑलरेडी अप्लाइड का ऑप्शन, आपको अब कुछ नहीं करना है, आपको वहाँ से आगे से जो आपको ईमेल आईडी पे अगर सिलेक्शन होता है तो आपको मैसेज कर दिया जाएगा।
तो फ्रेंड्स फॉर्म को अच्छी तरह से फिल कर देना है। फिल करने के बाद जैसा भी होगा आपको नोटिफाई किया जाएगा। अगर आप सिलेक्शन होता है इसमें सौ पोस्टों के लिए तो आपको बुलाया जाएगा। अगर आपका क्वालिफिकेशन ठीक ठाक है तो उसमें आपको मौका मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नए अपडेट, नए वीडियो, नए रिक्रूटमेंट के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।